Hello students, welcome to our online study YouTube channel. अभी इस वीडियो में हम lesson number six measurement of physical quantities start करेंगे। तो Physical quantities क्या होते हैं? तो जैसे quantities mass, weight, distance, speed, temperature, volume, ये सारी जो क्वांटिटीज़ है इनको हम Physical quantities कहते हैं। तो जैसे अभी आप आगे देखोगे कुछ पिक्चर्स दिए, ऑब्जर्व एंड डिस्कस। इन पिक्चर्स को ऑब्जर्व करो एंड जो क्वेश्चन पूछा है उससे डिस्कस करो। How are the various articles and materials shown in the picture measured. तो ये जो पिक्चर्स दिए हैं उनको मेजर कैसे करते हैं ये आपको बताना है, ये डिस्कस करना है। तो देखो फर्स्ट ब्रिंजल है, तो ब्रिंजल को हम कैसे मेजर करेंगे? जैसे अभी सब्जी वाला आया तो हम उसे बोलते हैं कि एक किलो ब्रिंजल दे दो, तो वो एक किलो हमें मेजर करके देता है। तो या फिर अगर हम बोलते हैं आधा किलो दे दो तो वो 500 ग्राम्स इतने देता है ब्रिंजल्स, है ना। तो मतलब केजी एंड ग्राम्स ये जो है ये इसका मेजरमेंट हुआ। तो हम ब्रिंजल किलोग्राम्स या फिर ग्राम्स में मेजर करते हैं, वेट करते हैं। सेकंड पिक्चर जो है वो स्पूल ऑफ थ्रेड, तो थ्रेड हम मीटर्स में मेजर करते हैं। नेक्स्ट कोई लीफी वेजिटेबल है तो लीफी वेजिटेबल्स हम कैसे मेजर करते हैं? कोई गड्डी होती है, जैसे मेथी की सब्जी होती है तो उसकी गड्डी होती है, हम बोलते हैं कितने की गड्डी है, तो हम गड्डियों से उनको मेजर करते हैं, जैसे कि नंबर्स में मेजर करते हैं। Next picture milk in the glass, तो मिल्क हम लीटर्स में मेजर करते हैं, बोलते हैं दूध एक लीटर दे दो, दो लीटर दे दो, आधा लीटर दे दो, तो हम लीटर्स में मेजर करते हैं। नेक्स्ट गोल्डन रिंग है डायमंड की, तो जो गोल्ड होता है वो कैरेट में मेजर करते हैं। अगर 24 कैरेट का गोल्ड होगा तो इसका मीनिंग ये होता है कि वो 100% प्योर गोल्ड है। एंड डायमंड, डायमंड को भी हम कैरेट में ही मेजर करते हैं। तो एक्चुअली कैरेट मतलब क्या होता है डायमंड के लिए, तो जितना कैरेट होगा उसका मीनिंग ये होता है कि वो डायमंड का वेट मेजर करते हैं। जैसे अगर वन कैरेट डायमंड है तो उसका मीनिंग ये होता है कि ज़ीरो पॉइंट टू ग्राम्स का वो डायमंड है, उसका वेट होगा ज़ीरो पॉइंट टू ग्राम और two hundred milligram. Okay, next cloth है, तो क्लॉथ हम मीटर्स में मेजर करते हैं। तो इस तरह ये जो डेली लाइफ की एग्जांपल्स आपको बताई है, तो ये हम कैसे मेजर करते हैं, ये सारे Physical quantities आपने देखा, जैसे kilogram, metre, numbers, litre, then carat and metre. तो ये सारी क्या है क्वांटिटीज़ है जिससे हमने उसका वेट, मास या फिर लेंथ मेजर की है। तो ये क्वांटिटीज़ को हम कहते हैं Physical quantities.
Physical quantity. In day to day life we measure many things such as the weight of fruits, vegetables, food grains, temperature of the body or some liquids, volume of liquids, density of various substances, the speed of vehicles, etc. The quantities such as mass, weight, distance, speed, temperature, volume are called physical quantities. तो हम रोज़ कुछ ना कुछ मेजर करते हैं, कोई ना कोई चीज़ मेजर करते हैं, जैसे वेट ऑफ फ्रूट्स हुआ, वेजिटेबल्स हुए, या फिर कोई लिक्विड या फिर बॉडी टेम्परेचर हम मेजर करते हैं। कोई लिक्विड सब्सटेंस है जैसे मिल्क है, वाटर है, तो हम उनका वॉल्यूम मेजर करते हैं। तो या फिर गाड़ी चलाते हैं तो स्पीड देखते हैं। तो ये सारी जो क्वांटिटीज़ है इनको हम क्या कहते हैं, Physical quantities कहते हैं। A value and unit are used to express the magnitude of a physical quantity. Physical quantity का मैग्नीट्यूड अगर हमें एक्सप्रेस करना है तो उसके लिए एक वैल्यू होना ज़रूरी होता है और उसके साथ साथ उसका यूनिट भी नेसेसरी होता है। हम यूनिट एंड वैल्यू यूज करते हैं। For example, Swarali walks 2 kilometers every day. In this example, 2 is the value and kilometer is the unit used to express the magnitude of a distance, which is a physical quantity. तो देखो स्वराली 2 किलोमीटर पैदल चलती है रोज, तो उसमें 2 किलोमीटर्स ये मैग्नीट्यूड दिखाता है, मतलब उसकी कुछ वैल्यू है कि वो 2 किलोमीटर्स इतना चल रही है। तो 2 किलोमीटर्स में 2 ये क्या है, वैल्यू है, एंड किलोमीटर क्या है, यूनिट है, जिससे हमें पता चलता है कि स्वराली कितना डिस्टेंस कवर करती है, मतलब कितना डिस्टेंस वो चल रही है। ये Physical क्वांटिटी है डिस्टेंस, इसे हमने किलोमीटर ये यूनिट दिया है और इसमें, इस डिस्टेंस को हम किलोमीटर में मेजर करते हैं और उसका जो वैल्यू है वो 2 किलोमीटर है। ओके, नेक्स्ट अभी एक बॉक्स दिया है जिसमें scalar quantities and vector quantities given है, तो वो समझते हैं पहले। तो स्केलर क्वांटिटीज़ क्या होते हैं? A quantity that can be completely expressed by its magnitude alone is called scalar quantity. For example, only magnitude, that is a value with a unit, is used to express quantities such as length, breadth, area, mass, temperature, density, time, work, etcetera. तो ये जो स्केलर क्वांटिटीज़ होता है इसका मीनिंग ये होता है कि कोई वैल्यू, कोई क्वांटिटी सिर्फ और सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड, उसकी जो वैल्यू थी उसी पर डिपेंड होता है। तो ऐसी क्वांटिटीज़ को हम क्या कहते हैं, स्केलर क्वांटिटीज़। तो फॉर एग्जांपल मास, तो मास जैसे हमने ब्रिंजल लिए है वन के जी, तो ब्रिंजल आप कहीं पर भी लेके जाओ उसका वेट तो वही आएगा, वन के जी ही आएगा। तो इस ये वन के जी जो है वो उसका मैग्नीट्यूड है, उसकी वैल्यू है, उसका वेट है, वो कहीं पर भी चेंज नहीं होता है, एज इट इज़ रहेगा। तो जो मास, ये जो क्वांटिटी है वो कैसी है, scalar quantity. Thus we say that length of a tunnel is 2 kilometres. तो कोई भी क्वांटिटी होगी जो किसी दूसरी चीज़ पर डिपेंड नहीं होगी, सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड ही एक्सप्रेस करेगा उसे, तो ऐसी क्वांटिटीज़ को हम कहते हैं स्केलर क्वांटिटी। जैसे लेंथ है, अगर कोई टनल है वो 2 किलोमीटर इतना, इतना लॉन्ग है, तो यहाँ पर उस टनल का 2 किलोमीटर यही एक मैग्नीट्यूड होगा। 2 किलोमीटर्स की ये जो है लेंथ कैसे भी मेजर करो 2 किलोमीटर्स ही आना है। तो इसका मीनिंग ये होता है कि ये जो लेंथ है स्केलर क्वांटिटीज़ है, ये किसी दूसरी चीज़ पर डिपेंड है क्या? नहीं। तो यहाँ पर टनल की जो लेंथ है वो 2 किलोमीटर है, तो इसीलिए लेंथ कैसी है, scalar quantity. The fever that is temperature is 101 degree Fahrenheit. Temperature है, बॉडी टेम्परेचर, फीवर आ गया, अगर वो 101 डिग्री फ़ारेनहाइट इतना है तो वो आपका उतना ही आएगा। कौन सा भी टेम्परे थर्मामीटर लो उससे वो 101 डिग्री फ़ारेनहाइट इतना ही दिखाएगा। तो इसका मतलब ये होता है टेम्परेचर जो है वो किसी दूसरी, अ, क्वांटिटी पर डिपेंड नहीं करता है, वो उसका जो मैग्नीट्यूड है वो 101 फ़ारेनहाइट इतना ही आएगा, इसी पर वो डिपेंड है, ये अपना वैल्यू दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये किसी दूसरे पर डिपेंड नहीं है। तो ये जो टेम्परेचर क्वांटिटी है ये भी स्केलर क्वांटिटी है। Next vector quantity, the quantity that is express completely only when magnitude and direction are both given is called a vector quantity. तो अभी ये जो वेक्टर क्वांटिटी है ये भी मैग्नीट्यूड पर ही डिपेंड रहता है, मतलब ये मैग्नीट्यूड ही एक्सप्रेस करेगा, मगर इसमें और एक चीज़ ऐड होती है वो है डायरेक्शन। वो कौन से डायरेक्शन से कितना मैग्नीट्यूड देना है, ऐसी जो क्वांटिटीज़ होगी उनको हम कहते हैं वेक्टर क्वांटिटी। तो स्केलर क्वांटिटी जो होती है वो डायरेक्शन पर डिपेंड नहीं करता है, और वेक्टर क्वांटिटी जो होती है वो डायरेक्शन पर डिपेंड होती है। Displacement, velocity are vector quantities. For example, a displacement of 20 kilometers towards the north, the aeroplane flying at a velocity of 500 kilometer per hour towards Mumbai. तो देखो यहाँ पर फर्स्ट एग्जांपल जो है displacement of 20 kilometres towards the north, मतलब जो डिस्प्लेस डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ट्वेंटी किलोमीटर्स का हो रहा है, ये क्या है? मैग्नीट्यूड। ट्वेंटी किलोमीटर्स क्या है? मैग्नीट्यूड। मगर किस डायरेक्शन में हो रहा है? नॉर्थ डायरेक्शन में हो रहा है। तो यहाँ पर डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है वेक्टर क्वांटिटीज़ में। Second example, aeroplane flying at velocity of 500 kilometre per hour. तो एरोप्लेन उड़ रहा है, वो उसकी वेलोसिटी है 500 किलोमीटर पर आवर, मगर कौन से डायरेक्शन में? टूवर्ड्स मुंबई, मुंबई की डायरेक्शन में वो जा रहा है। तो यहाँ पर ऐसे जो डिस्प्लेसमेंट या फिर वेलोसिटी, ऐसी जो क्वांटिटीज़ है वो मैग्नीट्यूड पर तो डिपेंड करती ही है, मगर साथ ही साथ वो डायरेक्शन पर भी डिपेंड करती है। ऐसी जो क्वांटिटीज़ होती है उनको कहते हैं हम वेक्टर क्वांटिटीज़। ओके, तो मास फर्स्ट हमारा फिजिकल क्वांटिटी है मास। तो मास कैसा आएगा? स्केलर क्वांटिटीज आएगा, क्योंकि वो सिर्फ उसका अमाउंट जो होगा, उसका जो मैग्नीट्यूड होगा, उसी पर, उसी से वो एक्सप्रेस होगा। चलो देखते हैं मास क्या होता है। The amount of matter present in a substance is called mass. तो कोई सब्सटेंस है आपके पास जिसमें जितना अमाउंट ऑफ मैटर प्रेजेंट होगा उसे हम कहेंगे उसका mass. Matter has a natural tendency to resist a change in its state which is called inertia. तो देखो इनर्शिया, ये इसका मीनिंग ऐसा होता है कि ये आपके पास एक फोर्स है किसी मैटर में, एक फोर्स है जो उसका डायरेक्शन या फिर स्टेट चेंज करने को रेजिस्ट करता है। रेजिस्ट करना मतलब क्या? अपोज करता है। वो अपनी जो डायरेक्शन है, मैटर का जो डायरेक्शन है या फिर स्टेट है, वो चेंज करने से अपोज करता है। तो ऐसी जो, ऐसा जो फोर्स है उसे हम इनर्शिया कहते हैं। Mass is the qualitative measure of the inertia of an object. कोई ऑब्जेक्ट का इनर्शिया अगर आपको मेजर करना है तो वो हम मास में मेजर करते हैं। The larger the mass the greater is the inertia. जितना मास ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा इनर्शिया होगा। Mass is a scalar quantity. Mass कैसा है? स्केलर स्केलर क्वांटिटी। ये किसी डायरेक्शन पर डिपेंड नहीं करता है। It does not change from place to place anywhere in the world. Mass आप कहीं पर भी जाओ उतना ही आएगा। जैसे वन किलो ब्रिंजल है वो आप इंडिया में मेजर करो या फिर यूके में मेजर करो, वो वन के जी ही आएगा। कहीं पर भी जाओ वन के जी आएगा। तो ऐसा जो क्वांटिटी होता है उनको हम कहते हैं स्केलर क्वांटिटी, वो कहीं पर चेंज नहीं होता है। तो मास भी उसी का एक एग्जाम्पल है। The quantities mass and weight are however different. Gram and kilogram are the units of mass. तो अभी हम देखो, मैं बोल रही हूँ ब्रिंजल जो है वो वन के जी है है ना, एक किलो ब्रिंजल है, वो कहीं पर भी मेजर करो उसका मास उतना ही आएगा। तो मतलब मास एक के जी है और वेट कितना है, वन के जी है। तो यहाँ पर इन ये दोनों क्वांटिटी दिखने के तो दिखने में सेम है मगर दोनों डिफरेंट है। Mass and weight are different quantities. तो मगर उनके लिए यूनिट सेम है, ग्राम एंड किलोग्राम दोनों के लिए, मास एंड वेट के लिए दोनों के लिए यूनिट कैसा है, सेम है, मगर जो दोनों क्वांटिटीज है वो डिफरेंट है। When we use two pan common balance in a shop we compare two masses. जैसे आपने टू पैन कॉमन बैलेंस देखा ही होगा, तराजू बोलते हैं हम उसे, तो उसमें दो मास रखे जाते हैं। जैसे एक साइड में हम वन के जी का आयरन का जो होता है वेट वो रखते हैं और दूसरी पैन में हम जो चीज़ लेते हैं वो रखते हैं और उनका बैलेंस हम रखते हैं। तो इस तरह मेजर किया जाता है। ये एक एग्जाम्पल हुआ। नेक्स्ट थिंग वेट। अभी मास एंड वेट दोनों डिफरेंट टर्म्स हैं, तो वेट के बारे में अभी हम देखेंगे। What we measure in grams kilograms is mass and not weight. जो भी चीज़ हम ग्राम्स एंड किलोग्राम्स में मेजर करते हैं वो मास होता है, किसी भी सब्सटेंस का मास होता है, वेट नहीं। The gravitational force that acts on this mass is called its weight. तो वेट क्या होता है? तो जो ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करता है उस मास पर उसे हम कहते हैं weight. The gravitational force by which the earth attracts an object towards its center is called the weight of the object. तो अर्थ जो है जितना ग्रेविटेशनल फोर्स लगाएगी उस ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए, उसके सेंटर पर अट्रैक्ट करने के लिए, तो उस फोर्स को हम क्या कहेंगे, weight of the object. Therefore weight, weight is a vector quantity. क्यों वेक्टर क्वांटिटी? क्योंकि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो उस ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट कर रहा है। कहाँ पर अट्रैक्ट कर रहा है? टूवर्ड्स अर्थ सेंटर। वो ग्रेविटेशनल फोर्स कोई ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करता है कहाँ पर? अर्थ की सेंटर पे। तो इसीलिए ये जो वेट है वो वेक्टर क्वांटिटी, इसमें डायरेक्शन गिवन है। डायरेक्शन कौन सा है? टूवर्ड्स अर्थ सेंटर। तो इसीलिए वेक्टर, वेट क्या है? Vector quantity. It is different at different places on the earth. तो ये जो वेट है वो डिफरेंट प्लेस पर डिफरेंट आएगा। तो अर्थ के सेंटर से जितना दूर जाओगे उतना कम वेट मेजर होगा, और जितना आप अर्थ की सेंटर की तरफ जाओगे उतना ज़्यादा वेट मेजर होगा। तो इस तरह यहाँ पर डिफरेंट प्लेस पर डिफरेंट वेट ऑब्जर्व होता है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा use your brain power.
First question, why would the weight of an object be maximum at the poles and minimum at the equator? तो सेम उसी तरह जैसे अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया, जहाँ जितना अर्थ के पास जाओगे उतना ज़्यादा वेट आएगा, तो सेम उसी तरह जो पोलर रीजन होते हैं वो अर्थ की सेंटर के पास होते हैं, तो इसीलिए पोलर रीजन पर मैक्सिमम वेट शो होता है। एंड जो इक्वेटर्स होते हैं वो इक्वेटर अवे होते हैं, more far from the centre of the earth, वो अर्थ की सेंटर से बहुत दूर होते हैं, तो इसीलिए वहाँ पर वेट मिनिमम ऑब्जर्व होता है, मेजर होता है। जितना डिस्टेंस ज़्यादा होगा उतना वेट कम मेजर होगा। Okay, next second question, why is the weight of an object at a high altitude less than its weight at the sea level? इसका मीनिंग ये होता है कि कोई ऑब्जेक्ट का वेट हाई अल्टीट्यूड पर कम होता है और सी लेवल पर ज़्यादा होता है। ऐसा क्यों होता है? तो अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो सी लेवल से हाई अल्टीट्यूड तक ट्रैवल कर रहा है, मूव कर रहा है, तो इसका मीनिंग ये होता है कि वो उसका जो वो जो ऑब्जेक्ट है उसका डिस्टेंस सेंटर से दूर होता जाता है, इंक्रीज होता जाता है। मतलब जैसे सी लेवल से अगर हाई अल्टीट्यूड तक जा रहा है वो ऑब्जेक्ट, तो उसका जो डिस्टेंस होगा सेंटर ऑफ द अर्थ से इंक्रीज होगा, ज़्यादा होगा वो डिस्टेंस। तो इसीलिए ज़्यादा डिस्टेंस होने की वजह से वो ऑब्जेक्ट का वेट कम मेजर होगा, या इसीलिए सी लेवल पर कोई भी ऑब्जेक्ट का वेट ज़्यादा आता है as compare to high altitude, और हाई अल्टीट्यूड पर वो ऑब्जेक्ट का वेट कम मेजर होता है। ओके, तो सेम यहाँ पर भी मैं वही बताऊंगी, जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा उतना कम वेट मेजर होगा, और जितना कम डिस्टेंस होगा centre of the earth and the object के बीच में जितना कम डिस्टेंस होगा उतना ज़्यादा वेट मेजर होगा। Okay, Will it be possible to use one and the same unit to measure physical quantities such as mass, weight, distance, velocity and temperature? क्या हम जो क्वांटिटीज़ है physical quantity, mass, weight, distance, velocity, temperature, इन सभी के लिए एक ही यूनिट यूज़ कर सकते हैं? तो आंसर होगा नो, हम एक ही यूनिट सभी के लिए नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि वो डिफरेंट Physical quantities है। जैसे मास है, मास तो स्केलर, स्केलर क्वांटिटी है, ये डिफरेंट है वेट से, वेट है वेक्टर क्वांटिटी है। डिस्टेंस, डिस्टेंस भी कैसा है, Vector quantity, velocity vector quantity, temperature, scalar quantity, ये जो क्वांटिटीज़ है वो डिफरेंट है, तो इनके लिए हम सेम यूनिट नहीं यूज़ कर सकते, एक ही यूनिट नहीं यूज़ कर सकते, इनके लिए डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स होते हैं। तो कौन से यूनिट होंगे वो अभी हम आगे देखेंगे। In everyday affairs we measure many different physical quantities. As these physical quantities are different from each other, a specific unit is used to measure each quantity. Therefore, different units are used while measuring different quantities. तो मैंने जैसे अभी आपको बताया ये सारी क्वांटिटीज़ डिफरेंट हैं, तो इनको मेजर करने के लिए हमें डिफरेंट यूनिट यूज़ करना चाहिए। Do you know our body has a weight because of the gravitational force of the earth. The gravitational force of the moon being less, our weight will turn out to be less there. Our mass, however, is the same at both the places. तो देखो, बहुत बार आपने सुना होगा कि चाँद पर, मून पर वेट कम दिखाई देता है। तो क्यों? क्योंकि वहाँ का जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो कम होता है, इसलिए वहाँ पर वेट भी कम दिखाई देता है, कम मेजर होता है। मगर मास जितना अर्थ पर होगा उतना ही मास आपको मून पे भी मेजर करके मिलेगा, मगर वेट डिफरेंट आएगा। तो जैसे हमने अभी आपको बताया कि डिफरेंट क्वांटिटीज़ के लिए डिफरेंट यूनिट होता है, डिफरेंट यूनिट यूज़ करना चाहिए। तो वो कौन सा यूनिट यूज़ करेंगे, वो किस तरह हम उसे स्टैंडर्डाइज करेंगे, ये सारी बातें हम नेक्स्ट पार्ट में सीखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Okay, thank you so much for watching this video.